नमस्कार दोस्तों, KK Exam Fight में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी अच्छे और स्वस्थ होंगे और आपकी uppcl executive assistant की तैयारी अच्छी चल रही होगी। दोस्तों, हम आज इसमें बात करेंगे कि आखिरकार uppcl executive assistant का exam कब तक हो सकता है और इसका एडमिट कार्ड कब तक आएगा। आयोग ने तो अक्टूबर के लास्ट वीक में बोला था, जो कि अक्टूबर का लास्ट वीक चल रहा है। क्या अक्टूबर के लास्ट वीक में आपका exam होगा? इम्पॉसिबल है दोस्तों, आपका अक्टूबर के लास्ट वीक में exam नहीं होगा। चलिए हम इसमें बात करेंगे कि आखिरकार आपका exam कब होगा। दोस्तों, ये सारी जानकारी देने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें, क्योंकि दोस्तों हम सही एवं सटीक जानकारी लेकर आते रहते हैं, इसीलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं। दोस्तों, इसका exam जो है, exam date के बारे में हम बात करें, जहां तक हमें पता चला है, कुछ जानकारी हमें मिली है कि इसका exam जो है 10 नवंबर से लेकर 10 नवंबर से लेकर 15 नवंबर के बीच आपका exam होने के पूरे चांस हैं दोस्तों। 10 नवंबर से लेकर 15 नवंबर के बीच। हाँ दोस्तों, जहां तक हमें जानकारी मिली है, 10 नवंबर से 15 नवंबर के बीच आपका exam बिल्कुल हो जाएगा, यानी आपका शुरुआत हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों इसका exam कई दिन चलेंगे, क्योंकि इसका exam जो है सीबीटी टेस्ट होना है और कई दिन लग जाएंगे। अब हम इसमें बात करेंगे कि इसका एडमिट कार्ड कब तक आ जाएगा। इसका एडमिट कार्ड जो है अट्ठाईस नव अट्ठाईस अक्टूबर से लेकर अट्ठाईस अक्टूबर से लेकर अट्ठाईस अक्टूबर से लेकर 2 नवंबर के बीच आपका आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा दोस्तों। 28 अक्टूबर से लेकर 2 नवंबर के बीच आपका एडमिट कार्ड दोस्तों रिलीज कर दिया जाएगा, जहां तक हमें जानकारी मिली है। एक दो दिन आगे पीछे हो सकता है दोस्तों, बाकी ये बिल्कुल सत्य है कि आपका exam इसी डेट को होगा और आपका एडमिट कार्ड इसी दिन आएगा जो हमने रेंज दी है। चलिए दोस्तों, यही थी जानकारी। अगर जानकारी अच्छी लगी हो, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।